तो भाई और उनकी बहनों, क्या हाल चाल है? Welcome to my channel. तो आज हम खेलने वाले हैं pokemon chroma का एपिसोड नंबर फोर। तो यदि आपने पिछला एपिसोड नंबर थ्री नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में दे दूँगा, वहाँ जाके देख लेना। तो हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
नहीं।
अबे यार रुक जा, अभी तो मज़ा आया था। अरे
हमारी ऑडियंस इंतज़ार कर रही है, हट यहाँ से बांगड़ू, जब देखो जब परेशान करने आ जाता है। बांगड़ू चला गया, अब थोड़ी शांति रहेगी। तो एनक्लवर टाउन, तो पिछली बार गाइस हमने लीडर जिम लीडर ब्रूस को हरा दिया था और उससे हमने प्लेन मैच जीत लिया था। तो जब हम जिम से बाहर निकले थे तो हमें एक यहाँ आदमी मिला था, तो वो कह रहा था तुम एनक्लवर टावर जाना है, वहाँ से ना एक बुक लेकर आनी है। तो हम एनक्लवर टावर जाते हैं, जो ये रहा एनक्लवर टावर केवल स्किल ट्रेनर के लिए है। तुम्हारे पास प्लेन बैच है तो मेरी तरफ से तुम फ्री जा सकते हो। चलो भाई, किसी ने तो हमारी इज्जत रखी है ना यार।
सही कह रहा है यार, वैसे भी तेरी कोई इज्जत नहीं।
ए बांगड़ू ऐसे बेइज्जती मत कर यार, चल तू साइड हो जाना। तो हम अंदर अंदर आ चुके हैं एनक्लवा टावर के। तो यहाँ देखते हैं हम क्या क्या है। बस ये देखना बाकी रह गया था, यहाँ सिर्फ pokemon है। और मेरे मेरे पास मैंने रिपल्स भी नहीं खरीदे हैं मेरे हिसाब से, जो मैं कुछ कर सकूं।
मजाक हो रहा है।
देखा आपने लापरवाही का नतीजा है।
तो कोर्स अटैक इसने कर दिया है, जो मेरे लिए बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट होने वाला है। तो यहाँ देख लेता हूँ, मुझे कोई रिपल्स वाले मिल जाए तो मैं रिपल देख के आता हूँ गाइस एक मिनट में। तो गाइस मैंने पूरा टाउन देख लिया, मुझे एक भी जगह रिपल नहीं मिला। तो हम बिना रिप बिना रिपल के जाना पड़ेगा हमें। तो फिर हमें एक pokemon मिल चुका है गैसली। और मैंने स्टार वी को क्यों नहीं करवाया यार ट्रेन, ये हमें जाने नहीं देगा, कुर्स कर करके मार देगा कर्स। तो ये जाने नहीं दे रहा, अब क्या करें, एक मिनट में इसे भगाता हूँ अभी। तो गाइस बड़ी मेहनत और मशक्क़त के बाद से हमें छुटकारा मिला, वो जाने नहीं दे रहा था। तो मैंने किसी तरह उसको हराया और फिर जाके मैं अपना जो था ना ये स्टार स्टार एरिया ये डैमेज हो चुका था, इससे बहुत कम पावर हो चुकी थी, तो मैं इसे ठीक करा के लेकर आया pokemon सेंटर में। तो इन इनसे बात करते हैं। गोस्ट, मैं इन भूतों में विश्वास नहीं करता, मैंने बहुत मैंने बहुत बहुत लोगों से भूतों की स्टोरी सुनी है। वो तो हम भी नहीं करते, पर देखते हैं जाके। और फिर आ गया तू। विंग अटैक से अब इसकी बैंड बजा देंगे हम गाइस, तो कोई बात नहीं, इसने मीन लू की इस्तेमाल करा है। तो विंग अटैक कर दो स्टार एविया, विंग अटैक कर दो। और 124 एक्सपीरियंस पॉइंट मिल चुके हैं और लेवल 50 का हो चुका है। चलो थोड़ी शांति है, आप कोई आया तो नहीं बकवास करना है, बांगेड़ू भी नहीं है अब तो। ओए ढंग से नाम ले मेरा।
तो निकल अब यहाँ से, परेशान करने आ जाता है। तो अब गाइस हम लड़ने वाले हैं किसी से नहीं। ये कैसे दीवार है क्या कोई यहाँ? इनसे बात करता हूँ मैं। ओहो, ये तो मुझसे फाइट कर रही हैं डायरेक्ट, ये क्या हो गया? एक्सपर्ट यास्मीन मुझसे बैटल करना चाहती हैं। माचोप कोई बात नहीं, हमारे पास बहुत ज़्यादा एडवांटेज है, हम इन्हें हरा सकते हैं। विंग अटैक करो स्टारेविया, और सुपर इफेक्टेड हुआ हमारा विंग अटैक और शुपट अगला। तो मैं स्टारेविया को ही रहने दूंगा क्योंकि हमारा फ्रोकी वैसे ही बहुत पावरफुल हुआ पड़ा है अभी। कुछ तक तो, कुछ हद तक तो हमारा फ्रोकी पावरफुल है। ओ विलो विस्प, कोई बात नहीं, इससे अभी छुटकारा पा लेंगे इसको हराने के बाद। पर ये बहुत वेस्ट अटैक है, इसे बढ़ने लग जाता है, वो बहुत देर तक परेशान करता है बार बार और जाता भी नहीं। छः सौ अस्सी रुपये मिल चुके हैं इसे इन्हें हराने के बाद हमें। तो मैं अपना देख लेता हूँ, मेरे पास होगा तो मैंने बर्न हील ले रखा होगा, नहीं है बर्न हील है ही नहीं, तो कोई बात नहीं, वैसे ही चल जाते हैं। एक बिहाइंड यू, हटो यहाँ से। अरे मैं क्यों हटूँ, मेरी क्या, मैंने क्या किया है? हैक्स मैनिक, हैक्स मैनिक डेजा है इनका नाम। तो इसने गैसली को, गैसली को फेंका है। तो विंग अटैक से इसकी बैंड बजा दो स्टारेविया। तो मीन लुक फिर से इस्तेमाल कर लिया और मीन लुक से मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ। और एक है विलो विस्प भी मुझे नहीं जीने दे रहा, सॉरी मुझे तो जीने दे रहा है, पर स्टारेविया की तो बुरी हालत हो रही है। ये बैटल पता नहीं कब तक चलेगी। ओ नाम लेते बैटल ख़त्म। फिर गैसली आ चुका है, इस बार फ्रोगेडियर जाएगा और, और क्या इसको हराना ही है। मांगेडू तू क्या कहता है?
अरे यार इसको जल्दी हराए, इसने बहुत परेशान कर रखा है।
ठीक है भाई, उसको तो हराना ही है। तो वाटर पल्स मारो फ्रोगेडियर इसको। और इस गैसली की हमने बैंड बजा दी है और 211 एक्सपीरियंस पॉइंट के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं। होंटर आ चुका है, उसके खिलाफ हमारा फ्रोगेडियर ही होगा क्योंकि होंटर थोड़ा पावरफुल है। वाटर पल्स का हमला, ओ नाइट शेड, अच्छा मूव इस्तेमाल करा है, वैसे बुरा नहीं है नाइट शेड। और दूसरे वाटर पल्स में इसकी बैंड बज चुकी है और हरा दिया है हमने इसको। अब आगे चलते हैं हम। मैं हील नहीं कराने जाऊंगा बार बार, मेरे पास पोशन होंगे वही देता रहूँगा, क्योंकि मैं बार बार नीचे नहीं जाना, कोई बहुत फिर परेशान होती है ना, बार बार परेशानी होती है। तो फ्रोगेडियर को भी मैंने पोशन दे दिया है। अब चलते हैं आगे। हैं दीवार कैसे बंद है? ओ अच्छा यहाँ से जाना है क्या? ओके यू डोंट तुम मुझे स्ट्रॉन्ग ट्रेनर नहीं दिखाई दे रहे, मुझे अपनी ताकत दिखाओ। अरे अंकल, आपने मुझे क्या समझ लिया है? इतना कमज़ोर दिख रहा हूँ मैं आपको, अभी बताता हूँ, रुक जाओ। तो गैसली फेंका है अंकल ने, या गैसली को छोड़ा है। तो विंग अटैक से हम इसको हराने की कोशिश करते हैं। स्टारेविया विंग अटैक यूज़ करो और बहुत अच्छा डैमेज हुआ है, पर ये आग है जो ये हमें नहीं जीने दे रही। तो अच्छी बात है कि इसके ऊपर नाइट शेड अटैक इस्तेमाल नहीं किया जा सकता स्टारेविया के ऊपर। तो अगला कौन है? क्यूबोन। अब तो भाई मेरे को फ्रोगेडियर इस्तेमाल करना पड़ेगा, क्योंकि क्यूबोन एक ग्राउंड टाइप pokemon है जो कि हमारे स्टारेविया के खिलाफ बहुत ज़्यादा पावरफुल है, हो सकता है। तो गाइस पीछे थोड़ी नॉइस आ रही होगी, उसके लिए सॉरी, नॉइस ही बहुत ज़्यादा आती है। तो अब देखते हैं हम इस साइड। ओ ये ये क्या रे, वापस आ गया मैं, कुछ नहीं होता, वापस जाता, कुछ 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 तो पता लग रहा है कैसे कहाँ जाना है। तो इस सीढ़ी से हम आगे जाते हैं। तो एनक्लेवा टावर के हाई लेवल पहुँच तक पहुँच चुके हैं हम, ऊपर तक। मैं एक बुक ढूँढने की कोशिश कर रही हूँ। मैं मैं मास्टर फीजो के साथ कराटे की प्रैक्टिस कर रहा हूँ। वे एक बहुत महान ट्रेनर हैं। एनक्लेव टावर एक बहुत ही बड़ा बड़ा ट्रेनिंग प्लेस है जहाँ बहुत से ट्रेनर आते हैं और यहाँ फाइटिंग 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 की ट्रेनिंग लेते हैं। और यहाँ फाइटिंग टाइप पोकेमोन्स हैं, फाइटिंग टाइप पोकेमोन्स के लिए ये। तो इससे बात करते हैं। मैं यहाँ फाइटिंग टाइप pokemon के आर्ट की पढ़ाई करने आया हूँ। ऐसे तो करता रहे। तो हेलो बच्चे, तुम यहाँ क्या कर क्या लेने आए हो? हो तुम एक ट्रेनर हो जो प्रोफ, तुम प्रोफेसर साइप्रस के बेटे हो। That drum book I see, I will get that for you. मेरे पास तुम्हारे लिए कुछ है। तो ये क्या लेने जा रहे हैं? ये बुक डोरी डोरीमुबुकु इज एक एंशियंट बुक है जो कि सौ साल पहले की है। सचमुच। It contains many scriptures description the legendary Pokemon. इसमें क्रेसी इसमें बहुत से लेजेंडरी pokemon के बारे में बताया गया है। और इस बुक इस बुक का ऑथर क्रेसिला एक साइकिक पावर के साथ था जो फिर। तो हमें डोरेमी, अरे डोरेमी कहाँ है, डोरी बुक मिल चुकी है हमें, जो कि एक बुक है। तो अब हमें क्या करना है? Make good choice until you delivery that. तो हमें इसे प्रोफेसर साइप्रस को, जो कि मिस्ट सिटी में है, जो हमारी मोम है, उनके पास लेकर जाना है। तो थैंक्स फॉर इट. अब हम नीचे वापस जा, जा रहे हैं। तो हमने बुक ले ली है तो अच्छी बात है। तो हम वापस आ गए हैं टावर से बाहर।
तो एनक्लावा टाउन वापस तो अब हम जा रहे हैं अपने पोकेमोन्स को हील करा लेते हैं थोड़ा बहुत। थोड़ा बहुत क्या फुल हील कराना है और क्या करना है इसमें। अब इसके बंदे से बात करते हैं, बंदे से बात क्या करनी, इससे सामान ले लेते हैं। हमें पोशन चाहिए, पोशन ग्यारह नहीं, एक एक पोशन चाहिए बस। एक पोशन हमें चाहिए, एक ग्रेट ग्रेट बॉल चाहिए, ले लेता हूँ एक और। पोकी बॉल बहुत सारी पड़ी है। सुपर पोशन हमें चाहिए दो दो सुपर पोशन चाहिए। एंटीडोट नहीं चाहिए, बर्न हील तो पक्का चाहिए, वरना प्रॉब्लम हो जाएगी जैसे इस बार हुई। आइस हील
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
आइस हील भी ले लेता हूँ, कोई भरोसा नहीं कभी काम आ जाए। रिवाइव मेरे को चाहिए, रिवाइव बहुत ज़्यादा महंगी है पर फिर भी चाहिए, ले ली मैंने रिवाइव। अब हम चलते हैं आगे हमारे अगले सफ़र पर। तो हमें मिस्ट सिटी जाना है गाइस, जो जहाँ प्रोफेसर सी प्लेस साई प्लेस है, जो हमारी मदर हैं इस गेम में, तो उनको भी बुक देनी है जो कि डोरी डोरी बुक का ऐसे कुछ नाम की थी। तो हम चलते हैं अब एनक्लावा पास का रास्ता है। तो ऊपर हमें पोकेबॉल मिली है, देखते हैं इसमें क्या है। तो हमें आर आयरन मिला है इसमें। तो बताओ तुम कौन हो? I am executed for swimming, I am just on not use it, I need a bottle for a chance of place. तो ये हमसे बैटल करेगा, तो कोई बात नहीं, बैटल कर ले। स्टारेवी टेलो को चुना है इसने, मैं स्टारेविया को भेजता हूँ। विंग अटैक यूज़ करो स्टारेविया। तो विंग अटैक यूज़ करा है, फिर भी थोड़ा बहुत डैमेज कर ही दिया इसे। डबल टीम, अरे डबल टीम से कुछ नहीं होने वाला। विंग अटैक यूज़ करो यार, इसका विंग अटैक बहुत ज़्यादा पावरफुल है यार इस टेलो का। तो दो सौ अट्ठासी एक्सपीरियंस पॉइंट मिल चुके हैं। तो विंग गुड आ रहा है अब, तो कोई बात नहीं, स्टारेविया कोई चुनेंगे हम इसके खिलाफ। एयर कटर और हम हमारा स्टारेविया हार चुका है। फ्रोगेडियर आई चूज यू, अब वो क्विक अटैक इस्तेमाल करो। वाटर पल्स, अच्छा अटैक है यार वाटर पल्स तो। फ्रोगेडियर एक और वाटर पल्स, फिर वाटर पल्स का यूज़ कर दिया, फिर वाटर पल्स मारो। भगवान जिता दो क्विक अटैक गॉड। अरे शुक्र मना जीत गया मैं। I hope I win, hope क्या। तो बंदे की आवाज़ नहीं आ रही यार, कहाँ भग गया हमारा बांगड़ू।
ओए मुझे याद करा कर तूने? ना ना ना।
भग जा भग जा भग जा, तेरी तो कोई जरूरत ही नहीं, तू चला ही जा यहाँ से।
अरे यार ऐसा मत बोल यार, तेरे बिना तो मेरा मन नहीं करता।
मन नहीं करता तो भग जा यहाँ से। ओके
ए, मैं जा रहा हूँ अब, चल वापस नहीं आऊँगा मैं। मैं जा रहा हूँ, तुमने मुझे साथ अच्छा नहीं करा।
चल भाग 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 जा। तो अब हम अपना पोकेमोन हील करा लेते हैं क्योंकि स्टारेविया बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो चुका है।
तो that the end of video guys I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो अगर आपने हमारी और वीडियोस नहीं देखी तो उसे जा कर के देखिए, आप मेरे चैनल में जाके चेक कर लीजिए और वीडियोस भी। और इसका एपिसोड नंबर थ्री पक्का देखना, उसमें मैंने बहुत मिमिक्री करी है अच्छी सी, एक बार देख लेना बांगड़ों के साथ ही। तो बंगोड़े बाय बोल सबको।
तो बाय गाइस, चैनल सब्सक्राइब पक्का कर देना, भाई का चैनल है। तो।
तो अब गाइस चैनल सब्सक्राइब कर देना। तो बाय गाइस। वीडियो थो वीडियो थोड़ी छोटी है गाइस, पर फिर भी अगली बार और वीडियो बड़ी लाने की कोशिश करेंगे। तो बाय।